खबर राजिस्थान से है जह माउंट आबू से एक वीडियो सामने आया जिसमें मुस्लिम समाच के एक बुजर्ग व्यक्ती से मारपीट की गई है ये वो वीडियो है जो हम आपको दिखा रहे हैं लेकिन हम जो आवाज है इस वीडियो की वो आपको नहीं सुना रहे क्योंके बेहद अशलील गाली गलोज गाली आवाज तो सुना आपने, ये मुस्लिम बुजर्ग है, कैसे इस मुस्लिम बुजर्ग की पिटाई की जा रही है ये शक्स जो जबर्दस्ती मार पीट कर रहा है इस बुजर्ग व्यक्ति के साथ कैसे पीट राइस बुजर्ग को ऐखाने जिए राम एखाने यहाद करज झिए एखाने. ए्वनन फॉजीद राम जए राम बोलगे शॅर सेखहँ नहीं मांड़ इंदग दोफोल कुम में पॉड़ीन हो इस दिते गज़ कुष्ता पॉरिक जे श्री राम बोल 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 जे श्री राम बो इसने ये पोस्ट भी किया था विडियो हम सीधे रुख कर लेते हैं अभी पीनियू संबादाता मनिश शर्मा इस वक्त हमारे साथ मौचूद हैं मनिश किस तरीके से गिरफ्तारी मुम्किन हो पाई शक्स की जी ये वहीं का रहने वाला है आबू रोग का और इसके बारे में जो समाज विशेश की लोग हैं उन्होंने पुलिस को लिख कर दिया था चूकि इसमें वीडियो में अपना नाम और अपनी पहचान को दुजागर की थी तो इस्थानीय लोगों की मदद से पुलिस ने इसको गिरफ्तार किया है और इसमें एक दूसरा वीडियो भी अभी स पर डाला है जिसमें उसको नशे में होने की इसकी में बताते हुए उस गुजूर्थ के साथ मार्वीड करने की बार खरीकार किया और ताती मापी भी बांदी है लेकिन फिलाल पुलिस में इसके खिराब अलगला धाराओं में मामला दर्ज किया है निश्य तॉप पर सामप तरीके से पीट राएक मुस्लिम वज़ूर्ग को हाला की घरीमत ये कि अब इस शक्स को गिरफ्तार कर लिया गया है और अब अपनी सफाई में ये व्यक्ति कह राए कि ये नशे की हालत में था बोल बोल जे सिरी राम बोल जे सिरी राम बोल जे सिरी राम क्या कहा जाया से खबरों को देखकर ये है अब को रखे आगे